rashtrapati ke chunav बाकी चुनावों से बिल्कुल अलग होते हैं। इस चुनाव का रिजल्ट वोट वैल्यू से डिसाइड होता है और ये वोट वैल्यू की कैलकुलेशन कैसे होती है वो समझते हैं। rashtrapati ke chunav के लिए लोकसभा और राज्यसभा के सांसद और सभी राज्यों के एमएलए यानी कि विधायक इसमें वोटिंग करते हैं। इस चुनाव में हर वोट की वैल्यू अलग-अलग होती है और ये वैल्यू हर स्टेट की पॉपुलेशन के बेसिस पर डिसाइड होती है। पॉपुलेशन के लिए 1971 के सेंसस को यूज़ किया जाता है, मतलब कि 1971 के जनगणना में जो पॉपुलेशन थी उसके बेसिस पे वोट वैल्यू डिसाइड होता है। इंडिया में उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा है, इसलिए वहाँ के विधायकों की वोट वैल्यू भी सबसे ज़्यादा होती है। उत्तर प्रदेश के हर विधायक की वोट वैल्यू 208 है, मतलब इस हिसाब से उत्तर प्रदेश के सभी 403 विधायकों की वोट वैल्यू होती है 83,824। और वहीं सिक्किम के एक विधायक की वैल्यू सबसे कम होती है यानी कि 7, क्योंकि 1971 के सेंसस के हिसाब से वहाँ की पॉपुलेशन 1971 में सिर्फ 2 लाख थी। इस हिसाब से सिक्किम के 32 विधायकों की वोट वैल्यू होती है 224। हमारे देश में कुल 4033 विधायक हैं और इन सबको मिलाकर के इनकी वोट वैल्यू होती है 5,43,231। वहीं लोकसभा और राज्यसभा के 776 सांसदों की वोट वैल्यू है 5,43,200, यानी कि हर सांसद की वोट वैल्यू है 700। तो सभी विधायकों और सांसदों को मिलाकर के उनकी वोट वैल्यू होती है 10,86,000। और rashtrapati ka chunav जीतने के लिए उम्मीदवार के पास 50% से ज़्यादा वोट वैल्यू होने चाहिए। और इस समय बीजेपी और उनकी सहयोगी पार्टियों के पास लगभग 48% वोट वैल्यू है, मतलब उन्हें सिर्फ 2% वोट वैल्यू और चाहिए। और अगर वाईएसआर और बीजेडी इन दोनों में से कोई एक भी बीजेपी के कैंडिडेट को सपोर्ट कर देता है तो वो ये इलेक्शन जीत जाएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और इस वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।